Hey guys what's up welcome back to our YouTube channel I hope आप सब लोग अच्छे हो। तो कुछ दिनों में क्या आने वाला है? Diwali आने वाली है। तो मैंने सोचा एक Diwali makeup लुक आप लोगों के साथ शेयर करूं ताकि Diwali के दिन आप भी वो makeup look create कर सकते हो। एंड मैंने बहुत सिंपल एंड इजी तरीके से वो makeup look create किया है। डेफिनेटली आप भी वो makeup look create कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो। और makeup look अगर पसंद आए तो क्या करना है, मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, दोस्तों के साथ मेरे वीडियो को शेयर करना है। और ज़्यादा पसंद आए तो प्लीज़ एक कमेंट कर देना, क्योंकि कमेंट पढ़ने में मुझे बहुत मज़ा आता है। तो चलिए बातों को और लंबा ना करते हुए वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं। Let's get started.
Face को मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है। अभी मैं टोनर अप्लाई कर रही हूँ। कुछ देर तक वेट करूँगी ताकि मेरे टोनर स्किन पर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। नेक्स्ट मैंने मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया है। ये जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र है। मेरे स्किन ज़्यादा ऑयली भी नहीं होगा एंड साथ ही अच्छे से हाइड्रेट एंड मॉइस्चराइज भी हो जाएगी। फिर मैं दो मिनट के लिए वेट करूँगी। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी प्राइमर। प्राइमर के लिए मैंने यहाँ पर सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर लिया है ताकि मेरे जो पोर्स है वो अच्छे से फिल हो जाए एंड एक स्मूथ सरफेस मिले मुझे फाउंडेशन अप्लाई करने के लिए। नेक्स्ट मैंने पर्पल का फाउंडेशन लिया है एंड उसके साथ मैं four to five drops gold serum mix करके अप्लाई करूँगी। ये नेचर एसेंस की गोल्ड सीरम है। इसे क्या होगा, आपकी फेस पर एक हेल्दी, एक नेचुरल ग्लो देखने को मिलेगी। आप भी ये ज़रूर ट्राई करना। Then एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं फाउंडेशन को अच्छी तरह से ब्लेंड करूँगी। नेक एंड ईयर्स को भी अवॉइड मत करना, फाउंडेशन ज़रूर अप्लाई करना। Then मैं फेस पर कर रही हूँ कॉन्टोर एज यूजुअल, जहाँ जहाँ कॉन्टोरिंग की ज़रूरत है मुझे, जैसे कि हॉल ऑफ the cheeks पर, मेरे फोरहेड पर, मेरे नोज़ पर, मेरे जॉ लाइन पर। Then उसी डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं अच्छी तरह से कॉन्टोर प्रोडक्ट को ब्लेंड करूँगी। मैं जो जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, इसलिए मैं नहीं बोल रही हूँ, लेकिन इसके मतलब ये नहीं कि आपको यही प्रोडक्ट यूज़ करना है। आपके पास जो है वो आप यूज़ करो एंड ये makeup लुक क्रिएट करो। नेक्स्ट मैंने हाईलाइटिंग कॉन्सीलर अप्लाई किया है जहाँ जहाँ मुझे हाईलाइटिंग की ज़रूरत है, जैसे कि मेरे अंडर आई पर, मेरे फोरहेड पर, मेरे no bridge of the nose पर, क्यूपिड बो पर, चिन पर, एंड जहाँ मैंने कॉन्टोर किया था ठीक उसके नीचे मैंने अप्लाई किया एंड उसी डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैंने अच्छी तरह से ब्लेंड किया है। ये ना आपकी बेस है, तो बेस को थोड़ा टाइम लेकर अच्छे से ब्लेंड करो ताकि आपकी पूरे जो फुल makeup है वो बाद में अच्छा दिखे। नेक्स्ट मैंने एज अ ब्लश मार्स का लिप क्रेयॉन अप्लाई किया है एंड उसी डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैंने अच्छे से ब्लेंड किया है। जहाँ जहाँ मैंने कॉन्सीलर अप्लाई किया है उस जगह मैं लूज पाउडर अप्लाई करूँगी एंड then ऐसे ही छोड़ दूँगी। इन द मीन टाइम मैं अपनी आईब्रो कर रही हूँ। आईब्रो की जो आउटर लाइन है उसे मैंने पहले ड्रॉ किया, then eyebrow में जो भी गैप है उसे फिल करूँगी एंड नेक्स्ट मैं एक स्पूली की हेल्प से आईब्रो को अच्छी तरह से कोम करूँगी ताकि मेरे प्रोडक्ट जो है वो अच्छे से ब्लेंड हो जाए। इसी तरह मैंने दोनों आईब्रो को कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट मैंने जो लूज़ पाउडर अप्लाई किया था उसे मैं एक पाउडर ब्रश की हेल्प से डस्ट ऑफ कर लूँगी एंड साथ ही मैंने पूरे बेस को भी सेट किया एंड मेरे नेक पर भी अप्लाई किया। अभी मैं पाउडर कॉन्टोर अप्लाई कर रही हूँ, जहाँ जहाँ मैंने क्रीम कॉन्टोर अप्लाई किया था। अगर आपकी फेस स्लिम है तो आप ये स्टेप स्किप भी कर सकते हो, क्योंकि पहले ही हमने क्रीम कॉन्टोर अप्लाई किया था। नेक्स्ट मैं ब्लश अप्लाई करूँगी एंड then अपने पूरे फेस makeup को सेट करूँगी makeup फिक्सर की हेल्प से। देन मैं हाईलाइट करूँगी एज यूजुअल जहाँ जहाँ करते हैं, जैसे कि मेरे चीक बोन पर, ब्रिज ऑफ द नोज पर, फोरहेड पर, क्यूपिड बो पर एंड चिन पर। देन हम स्टार्ट करेंगे अपने आई makeup, जिसके लिए मैंने एक लाइट पिंक शेड को लेकर अच्छे से क्रीज के ऊपर अप्लाई किया है ब्लेंड करते हुए। देन मैं ये लाइट ग्रीन शेड को लेकर अपनी क्रीज पर अप्लाई करूंगी एंड अच्छे से ब्लेंड करूंगी सर्कुलर मोशन पर। नेक्स्ट मैंने ये शिमर शेड को अपने फिंगर की हेल्प से लेकर पूरे आईलिड पर अप्लाई करूंगी एंड देन उसी ग्रीन शेड को लेकर क्रीज पर और एक बार अप्लाई करूंगी ताकि शिमर एंड मैट दोनों अच्छे तरह से मिक्स हो जाए। नेक्स्ट मैंने अपर लैश लाइन पर एंड लोअर वाटर लाइन पर काजल अप्लाई किया है एंड एक ब्लैक आई शेडो को लेकर मैं अच्छी तरह से मेरे काजल को ब्लेंड करूंगी। ब्लैक आई शेडो को आउटर कॉर्नर पर भी मैंने अप्लाई किया एंड अच्छे से ब्लेंड किया ताकि मेरे जो आउटर कॉर्नर है उसे थोड़ा डेप्थ मिले। ऑफ कैमरा मैंने यहाँ पर फॉल्सीज अप्लाई कर लिया है एंड नेक्स्ट मैं मास्कारा अप्लाई कर रही हूँ एंड देन मैं एक न्यूड सा लिक्विड लिपस्टिक अप्लाई करूँगी अपने लिप्स के ऊपर। And that's it, my makeup is full complete. I don't know मैंने अच्छे से सारे makeup स्टेप्स को डिस्क्राइब कर पाई हूँ या नहीं आपके सामने। अगर कोई भूल चूक हो जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। और ये makeup look अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all and advance happy Diwali.